Hello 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 people, welcome to my channel, welcome to secret Aastha. आज बात करेंगे मैनिफेस्टेशन आखिर होती कैसे है, किस तरीके से मैनिफेस्टिंग करनी चाहिए और कब वो मैनिफेस्टेशन होके आती है। आज पूरा वीडियो उसी बारे में है। सबसे पहले तो आप कुछ भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, भले वो कार हो, वो नया घर हो, एक अच्छा लाइफ पार्टनर हो, एक अच्छा जॉब हो या फिर मनी हो, आपको सबसे पहले इन चीज़ों पे विश्वास करना पड़ेगा कि मैं जो भी बोल रहा हूँ या जो भी लिख रहा हूँ, स्क्रिप्टिंग कर रहा हूँ या कर रही हूँ, वो चीज़ रियल में मेरे पास आने वाली है। अब कब आने वाली है ये आपको नहीं सोचना है। बेसिकली मैं एक, मुझे नहीं पता और लोग क्या बोलते हैं, कैसी एडवाइस देते हैं, पर जो चीज़ मैंने सीखी अपने एक्सपीरियंस से, मैं वो इस चैनल में शेयर करती हूँ। तो मैंने ये सीखा है कि जब भी आप कुछ भी बड़ा मैनिफेस्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए आप सबसे पहले कोई छोटी चीज़ से शुरुआत करें और मैनिफेस्टेशन को एज अ गेम समझें, जैसे कि आप कोई खेल खेल रहे हैं, क्योंकि आप मैनिफेस्टेशन में अगर घुस गए और वो चीज़ आप तक नहीं मिली तो ये फिर एक नेगेटिव एनर्जी क्रिएट हो जाएंगी। इसी वजह से बहुत से लोगों के लिए law of attraction जो वो कहते हैं कि काम नहीं करता, जबकि law of attraction जो लोग जानते हैं या जो लोग नहीं जानते हैं, इक्वल से उन लोगों की लाइफ में काम करता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप कोई कार मैनिफेस्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए लोग कहते हैं एक्शन लेना बहुत ज़रूरी है। अब मैनिफेस्टेशन तो कर रहे हैं, अब एक्शन कैसे लेंगे? एक्शन ऐसे लिया जाता है कि universe आपको छोटे-छोटे हिंट देता है उस चीज़ के बारे में, लेकिन ये हिंट जानने के लिए भी आपको अपने चारों तरफ नज़र दौड़ानी लग रहती है। बेसिकली आपको अपने जो सिक्स सेंस है उन पे गौर करना रहता है कि universe क्या साइन दे रहा है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आपको कार लेनी है और आप कार मैनिफेस्ट कर रहे हैं तो आपको न्यूज़पेपर में कोई कार की कार की ऐड दिख जाएगी, वो कार आपके बजट में होगी जितना आपने बजट सोचा है, या फिर कोई आपको उस कार के बारे में बताएगा कि इस शोरूम में इतने की मिल रही है, इसमें थोड़ा बहुत उन्नीस बीस फ़र्क हर शोरूम में रहता है। तो ये होते हैं एक्शंस और ये होते हैं हिंट। अब बात करते हैं कि मैनिफेस्टेशन हमेशा छोटी चीज़ से क्यों शुरू करते हैं, क्योंकि यकीन हमेशा छोटी चीज़ से बनता है। इसलिए सबसे पहले कोई मामूली चीज़ आप मैनिफेस्ट करें, वो मैनिफेस्ट हो जाएगी, then कोई बड़ी चीज़ पे focus करें।